हलो ।। । के अप सब करएं आप सब। आज आप के लिए को न्यूव रेसिपी ले आई हूँ उपि की फैमस रेशिपी है जिसे लेट्टी के साथ बना जाता है उसे चोछा भी कहा जाता है और कच्चा भेंगन का भ्रता भी कहा जाता है या बेंगन का कच्चा भरता भी जो भी कहले आप तो आप इस रेसिपी को जरूर ट्राइ कीजिए और अगर आपको पसंद आए तो एक छोटा सा लाइक मुझे जरूर दीजिए तो आईए कीचन में चलते हैं और बनाते हैं बेंगन का कच्चा भरता आप अजमें बना रही जा रहे हूं यूपी का स्पेशल चोखा जिसे कहते हैं यह इसे कच्चा बेंगन का भरता भी कहते हैं तो उसे बनाने के लिए हमें जो सामगरी चाहिए वह इस प्रकार है तो ओनियन को मैंने बारीट चॉप कर लिया है कोरिएंडर लिए हरी मिर्ची क थोड़ा से मैं ने क्रश कर आवा भी लिया है और इसतर से एक दो हरी मीर्ची हेल नहीं डालती कि से फिल कहारे जेल लिया ने क्ली स्वरसो कि तेरी लिया था शॉड़ा सा 측़ थोड़ा सा मैं हम साल्ट लिया है एक अरृप भीकिल कि इस तो बनाने जा realize लिस ले मैं और दो तीन कली हमें लसन ले लेना है तो सबसे पहले मैंने बेंगन को इस तरह से स्लीट करके रखा है अब इसके अंदर हम लसुन डाल देंगे इससे बेंगन का फ्लेवर बहुत ही अच्छा हो जाएगा तीन चार कली आपको जितनी भी डालना हो इसमें लसुन डाल देंगे और इस पर थोड़ा सा आयल लगा देंगे इसमें सरसो का ओयली लगाएंगे ताकि ये अच्छे से इसका इसमों की फ्लेवर आजाए अंदर और अब हम इसे गेस पे सेख लेंगे इसको आउन कर दिया है अब इस पे हम बेंगन भी रख देंगे टमाटर भी हम इसी पे रख देंगे और हरी मिर्ची भी रख देंगे आप इस तीनों को साथ साथ में भी सेख सकते और अलग अलग भी सेख सकते हैं अब इसे फ्लेम में टेज कर दोगी तो बेंगन को हम अच्छी तरह से भून लेंगे तो फ्रेंज देखिए हमारा बेंगन भी अच्छी तरह भून गया है टमाटर भी और हरी मिर्ची भी अच्छे से भून गई है यह जली नहीं है इसके सिर्फ छिलके इस तरह से हमें बूलना है ताकि अंदर से बहुत अच्छी तरह से पक जाईए तो अब में इसे एक प्ल मैंने यह देखी गार्लिक भी छिली भी है और बेंगन और इसके छिलके निकाली टमाटर के तो अब हम इसे रेडी कर लेते हैं तो मैंने एक बाव ले लिया उसमें बेंगन ले लिया मेरा से मेशर से मेश कर लेंगे इसे में साथने हम आलू भी एट कर देंगे तो यह भी मेश हो जाएगा आलू डालने से चोखे का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है क्योंकि किसी किसी को बेंगन का टेस्ट पसंद नहीं आता है तो आलू डालने से बहुत अच्छा आता इसका टेस्ट और अब दोनों ची हो चुका है तो बच्ची में बच्ची हरी मिर्ची और लसन तो इस तरह से हम कूट लेंगे अगो को अब आप अब देख सकते हरी मिर्ची और लसन को भी मैंने कूट लिआ है तो अब हमने जो चोखा मेश किया था आलू बेंगन टमाटल का उसमें यह एड कर देंगे और बचीवी सामगरी में हमें इसमें एड करना है प्याज जो हमने बारिक चॉप करके रखे थे टेस्ट के अकॉर्डिंग प्याज एड कर लेंगे इसमें मिक्स कर देंगे सब को अच्छे से अब इस में इड कर बाइस पां एंदेब्तिंग तो बयार अलू बेंगन का कर देए कि अपितेकी सब कर देंगे अनल आलू वें का कच्चा भरता या चोखा बनकर रेडी है इसे आप पूरी पराठे या जो लिट्टी बनती है उसके साथ भी खा सकते हैं तो आप इस रेसेपी को जरू ट्राए किजिए बहुत ही क्विक रेसेपी आपने जैसा कि देखा है इसे बनाने में 5-7 मिट लगाए बस तो आप इस